जय जवान जय किसान दोस्तों, SANDHU AGROFARM के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर राजवीर सिंह संधू आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम आए हैं झुंझुनू राजस्थान में दिलीप सिंह जी के घर पर। आठ साल पहले इन्होंने खेती के साथ साथ अपना बकरी फार्म शुरू किया। ये छोटे गोट खरीदते हैं, उन्हें तैयार करते हैं और 100 किलो से ऊपर कर कर जब सीजन आता तो उन्हें ये बेच देते हैं और इससे ये बहुत अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं। तो चलिए आपको मिलवाते हैं दिलीप सिंह जी से और जानते हैं इनके इस bakri palan मॉडल के बारे में। दिलीप सिंह जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपना एक छोटा सा परिचय दीजिए।
मेरा नाम दलीप सिंह है, क्या नाम गांव पिचानवा, जिला झुंझुनू है, राजस्थान से हूँ।
आज हम आपके फार्म पर आए हैं। ये आपने आपका घर भी है यहाँ पर। ये फार्म आप कितने समय से चला रहे हैं?
लगभग आठ नौ साल हो गई।
ये आपका पुश्तैनी धंधा है?
नहीं, बाद में किया, पहले खेती बाड़ी।
पहले क्या करते थे? क्या खेती करते थे?
ये सरसों है, किसानी है, सरसों है, चना है, गेहूँ है, ऐसी।
तो bakri palan में क्यों आए?
bakri palan पहले किसी ने बताया कि इसमें प्रॉफिट है, फिर इसमें हमने रुचि ली, रुचि ली तो हमारे फ़ायदा हुआ, फ़ायदा होता मैं इसमें स्पेशल रुचि रख दी।
अच्छा, जब आपने अपना ये काम शुरू किया था तो कितनी बकरियों से शुरू किया था?
नौ बकरी से, उसके बाद मेरे पास दो सौ ढाई सौ बकरी भी हो गई थी।
अच्छा
हाँ, अब बकरियों को कम कर दी, बकरे ज़्यादा कर दी।
अच्छा, बकरे ज़्यादा करने की वजह?
वजह एक तो प्रॉफिट भी ज़्यादा है, मेहनत कम है।
अभी आपके पास नर बकरे कितने हैं और बकरियां कितनी हैं?
नर बकरे हैं मेरे पास एक सौ दस, बकरियां हैं दस, बच्चे हैं पाँच दस।
तो बकरे बढ़ाए आपने, बकरियां कम कर दी,
हाँ, बकरियाँ कम कर दी।
तो इसका मतलब आप खस्सी बकरों पर काम कर रहे हैं।
हाँ, कैसे बकरों पर
आपने बताया अच्छा मुनाफा है, कैसे है अच्छा मुनाफा?
इनको हम बढ़िया क्वालिटी के तो बच्चे लाते हैं, बढ़िया इनको खिलाते हैं, क्या नाम है। फिर हम त्यौहार पर ईद मानो ना, ईद पर इनको बेचते हैं
कितने बड़े बच्चे खरीदते हैं आप
करीब तीस चालीस किलो वेट,
और कितना वजन होता है आपके यहाँ पर?
क्विंटल, सवा क्विंटल, डेढ़ क्विंटल,
सबसे ज़्यादा वाले का कितना है?
एक क्विंटल पैंतीस किलो।
एक क्विंटल पैंतीस किलो तक है।
हाँ हाँ,
लोग bakri palan करते हैं, वो कहते हैं कि वज़न नहीं बढ़ता। आप कौन सी जड़ी बूटी है जो आप इनको खिलाते हैं और इतना वज़न हो जाता है?
हम कुछ तो इनको कैल्शियम देते हैं, लीवर देते हैं, और भी टॉनिक देते हैं। बाजार में आजकल बहुत टॉनिक आ रहे हैं।
मैं दाने की बात कर रहा हूँ, मैं
दाना देते हैं इनको, मक्का, चना, क्या नाम है, गेहूँ, सर, हरी सरसों,
कितना खिलाते हैं?
जो खाते हैं उतना करीब एक किलो से ज़्यादा खा जाते हैं।
मतलब आप खुला खिलाते हैं इनको?
खुला चौबीसों घंटे।
इस सीज़न के लिए जो आप बकरे तैयार कर रहे हैं, मान लिया जब आपने बच्चे खरीदे और आप तैयार कर रहे हैं, सुबह से लेकर रात तक उनकी खाने की क्या दिनचर्या है, एक एक चीज़ करके आराम से बताइए हमारे दर्शकों को।
सुबह हमारे यहाँ लूंग पत्ती होती है, सुबह छः बजे वो खिलाते हैं।
जी,
वो खाने के बाद में इसको चने, मान गेहूँ चने डालते हैं। फिर करीब नौ बजे नौ बजे दोबारा इनको पानी इनके पास ही रहता है बर्तनों में, पानी पी लेते हैं।
किस समय?
फिर हम इसको चलाते हैं चार बजे, पाँच बजे। जैसे चना है, मक्का है, सोयाबीन है, मूंग है, ये खिलाते हैं। रात को वो जो बर्तनों में फ़ीड होता है ना, वो ही खाते हैं।
अच्छा, जो रह जाता रात को उसको खा लेते हैं।
हाँ हाँ वो खा लेते हैं।
मैंने देखा आपके यहाँ खुरलियों में इतनी सारी लौंग पत्ती आपने डाली हुई है, ऐसा क्यों?
ये चौबीसों घंटे जो भूख लगती है ना, वो खा खा लेता है, इसलिए डालते हैं।
मतलब आप इनको अनलिमिटेड देते हैं, जिसका जितना दिल करे वो खाए।
हाँ हाँ वो खाए।
अफारे की समस्या तो नहीं आती ज़्यादा खाने से?
नहीं नहीं आती नहीं आती।
जैसे खाने के बाद इन्होंने पानी पी लिया, कई लोग कहते हैं कि खाने के एक घंटे बाद पानी देना चाहिए,
जो डेली खाते हैं ना भोजन, नया चारा चेंज करो, जब तो ऐसी प्रक्रिया करो, नहीं तो करने की ज़रूरत नहीं है। जो डेली खाते हैं ना, उसमें ये प्रक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं है।
मतलब जब उसका दिल करे खाए, जब उसका दिल करे पानी पिए, कोई प्रतिबंध नहीं है आपके यहाँ पर।
हाँ पानी पियो, नहीं कुछ नहीं होगा, नहीं। जब नया चारा होता ना, एक दो रोज सावधान रहो बस।
आपके पास जो अभी बकरे बकरियाँ हैं, कौन सी नस्ल है?
हमारे पास कुछ तो बीटल है, कुछ सोजत भी, कुछ क्या नाम है सिरोही नस्ल है ज़्यादा, गुजरी और सिरोही ज़्यादा नस्ल है।
आपके पास जो बकरे तैयार होते हैं, आप उन्हें तैयार करते हैं, साल भर लगता है लगभग आपको तैयार करने में, उसके बाद आपके घर से बिक जाते हैं वो?
कुछ बकरे घर से बिक जाते, कुछ दिल्ली मंडी बेचता हूँ, गाजीपुर,
अच्छा, जब आप बेचते हैं तो किस रेट बेचते हैं?
लगभग छः सौ रुपये के जी,
मान लिया एक क्विंटल का बकरा आपका।
साठ पैंसठ हज़ार का।
अच्छा, ये बताइए, आपने ये फार्म बनाया हुआ है, कितने क्षेत्रफल में आपका ये फार्म है?
ये लगभग दो हज़ार गज में है।
2000 गज।
हाँ
इसके अलावा आप हरा चारा कहाँ लगाते हैं?
हाँ खेत में, हाँ
अच्छा, मतलब हरा चारा आप इनको देते हैं।
कुछ टाइम देते हैं। सर्दी में देते हैं सरसों, सितंबर में, जनवरी में, फरवरी में हरी सरसों। या अब गर्मी में देंगे तरी, बाजरी कड़वी है, ये देंगे कुछ।
आप पहले खेती करते थे, 7-8 साल से आप फार्म चला रहे हैं, तो प्रॉफिट कैसा है इसमें?
इसमें बढ़िया प्रॉफिट है बकरों में, कच्चे बकरों में।
तो खेती से ज़्यादा अच्छे हैं।
हाँ ज़्यादा अच्छा है।
अच्छा, जो हमारा कोई नया देख रहा है उसको क्या सलाह देंगे वो अगर आपको देख के करना चाहता है तो?
उसको ये सलाह देंगे कि बढ़िया क्वालिटी का ब्रेड लाओ, बच्चा लाओ, बढ़िया चलाओ पिलाओ, बढ़िया सेवा करो, मेहनत करो, मुनाफा होगा। मेरे तो हो रहा है और पता नहीं मेहनत करेगा तो होगा क्यों नहीं।
दर्शकों, ये थे हमारे साथ में दिलीप सिंह जी, जिन्होंने आपको अपने bakri palan मॉडल के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी। यदि आपको इनके द्वारा दी गई जानकारी और हमारे द्वारा की गई कोशिश अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वह चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।